Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की chapter wise very important MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से यह ओलंपिक वाला पार्ट चल रहा है। ओलंपिक चैप्टर से यह पार्ट नंबर सिक्स है। इसके पहले मैं पांच पार्ट अपलोड कर चुकी हूँ। दोस्तों, यदि आप Physical Education की किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे किसी भी स्टेट का हो, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, Rajasthan PTI, DSSB and UGCNET, किसी का भी तैयारी आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चंस के अपलोड किए गए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे जो मैं चैप्टर वाइज एमसीक्यूज क्वेश्चन का प्रैक्टिस करा रही हूँ, इसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक का शुभंकर क्या था? दोस्तों, उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक का शुभंकर था पालोमा, जिसे कबूतर, पालोमा कबूतर था। जैसा कि दोस्तों, ओलंपिक में शुभंकर की शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी से ही हुआ है, और जिसका शुभंकर था यानी मस्कट था पालोमा। नेक्स्ट है उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी का शुभंकर क्या था? तो उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी ओलंपिक का शुभंकर वाल्दी, एक शिकारी कुत्ता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ छिहत्तर मॉन्ट्रियल ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर मॉन्ट्रियल ओलंपिक का शुभंकर था अमिक उदबुलाव, ठीक है, अमिक उदबिलाव था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ अस्सी मास्को ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो उन्नीस सौ अस्सी मास्को ओलंपिक का शुभंकर मीसा भालू था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स ओलंपिक का शुभंकर था सैम बाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस सौ अट्ठासी सियोल ओलंपिक दक्षिण कोरिया में का ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो इसका शुभंकर था होदोरी बाघ का बच्चा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना स्पेन ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना स्पेन ओलंपिक का शुभंकर था कोबी कुत्ता।
नेक्स्ट है उन्नीस सौ छियानवे अटलांटा ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो उन्नीस सौ छियानवे अटलांटा ओलंपिक का शुभंकर था इज्जी मिक्की माउस। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है
2000 सिडनी ऑस्ट्रेलिया ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो दोस्तों 2000 सिडनी ओलंपिक का शुभंकर था।
ओली सैद मिली। ओली सैद मिली तीन विचित्र एवं दुर्लभ जीव थे, ठीक है। ओली सैद मिली तीन विचित्र एवं दुर्लभ जीव थे। नेक्स्ट है 2008 बीजिंग ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो 2008 बीजिंग ओलंपिक का शुभंकर था फीवा, यानी इसमें पांच आकृतियां बनी हुई थी जो बीबी, जिंगजिंग, हुंग हुंग, इंग इंग, नीनी के रूप में थी। एंड दोस्तों इसके अलावा हम बता दें आपको कि 2004 एथेंस यूनान का शुभंकर फेवास व एथना था। एंड 2012 लंदन ओलंपिक का जो शुभंकर था वेनलाक था। And 2016 Rio Olympic Rio de Janeiro Brazil में जो हुआ था उसका शुभंकर विनीसियस था। एंड 2020 टोक्यो जापान ओलंपिक दो, जो 2021 को संपन्न हुआ था उसका शुभंकर था मिराई तोआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने 1932 लॉस एंजल्स ओलंपिक में अमेरिका को हॉकी में कितने गोल से पराजित किया था? तो यह 28-1 से पराजित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेबल टेनिस को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों टेबल टेनिस को ओलंपिक खेलों में 1988 सियोल दक्षिण कोरिया ओलंपिक में शामिल किया गया। एंड इसको एशियाई खेलों में उन्नीस सौ अंठावन टोक्यो जापान में शामिल किया गया, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुक्केबाजी को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों मुक्केबाजी को ओलंपिक में 1904 सेंट लुइस अमेरिका ओलंपिक में शामिल किया गया। एंड महिलाओं को मुक्केबाजी में 2012 लंदन में शामिल किया गया, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैराकी की ओलंपिक खेलों में तैराकी को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों तैराकी, एथलेटिक ये सब अठारह सौ छियानवे यानी जब प्रथम ओलंपिक शुरू हुआ तभी से इसको शामिल किया गया है। तो तैराकी को ओलंपिक में कब शामिल किया गया है? अठारह सौ छियानवे में, ठीक है, एथेंस में।
तैराकी को शामिल किया गया है। एंड महिलाओं को तैराकी में कब शामिल किया गया है? 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में। एंड एशियाई खेलों में तैराकी को कब शामिल किया गया है? उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में। एंड भारत ने ओलंपिक में तैराकी में कब सबसे पहले भाग लिया? तो 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड में। ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में 1908 लंदन इंग्लैंड में शामिल किया गया। एंड एशियाई खेलों में फुटबॉल को उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में शामिल किया गया। एंड दोस्तों भारत ने ओलंपिक में फुटबॉल में सबसे पहले कब भाग लिया? तो 1948 लंदन में, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हॉकी को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों हॉकी को भी ओलंपिक में 1908 लंदन ओलंपिक में शामिल किया गया। एंड हॉकी को एशियाई खेलों में उन्नीस सौ अंठावन टोक्यो जापान में शामिल किया गया। एंड दोस्तों भारत ने हॉकी में ओलंपिक में कब सबसे पहले खेला या सबसे पहले शामिल किया गया? तो 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड में। एंड महिलाएं 1980 मास्को रूस में। नेक्स्ट है, वाटर पोलो को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों वाटर पोलो को ओलंपिक में 1900 पेरिस फ्रांस में शामिल किया गया। एंड महिलाओं को 2000 सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, जैसा कि दोस्तों क्रिकेट और वाटर पोलो दोनों को 1900 में शामिल किया गया, जबकि क्रिकेट को 1900 में पहली और अंतिम बार शामिल किया गया, क्योंकि बाद में इसको क्रिकेट को निकाल दिया गया ओलंपिक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैडमिंटन को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो दोस्तों बैडमिंटन को ओलंपिक में उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना स्पेन ओलंपिक में शामिल किया गया। एंड एशियाई खेलों में बैडमिंटन को उन्नीस सौ बासठ जकार्ता इंडोनेशिया में शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में वन स्टेट रेस की दूरी कितनी होती थी? तो कितनी होती थी प्राचीन कालीन ओलंपिक में? 100 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टू स्टेट रेस जो 400 मीटर रेस के बराबर होती थी पहले, उसे किस नाम से जाना जाता था? तो उसको ड्यूलोट्स नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक में ब्लू रिबन इवेंट किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ओलंपिक में blue ribbon, ribbon event 100 metre दौड़ को कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन कालीन ओलंपिक में अगर कोई दौड़ में फॉल्स स्टार्ट करता था तो उसे क्या पेनाल्टी दी जाती थी? प्राचीन कालीन की बात हो रही है, तो उसको पुलिस द्वारा कोड़े पड़ते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन कालीन ओलंपिक में पुलिस को क्या बोला जाता था? तो उसको एलिट्स, एलिट बोला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1936 बर्लिन ओलंपिक में जेसी ओवेंस ने 100 मीटर व 200 मीटर दौड़ के लिए स्टार्टिंग ब्लॉक के स्थान पर क्या प्रयोग किया था? तो वह दो छोटे गड्ढों का प्रयोग किया था दोस्तों। जैसे कि आजकल स्टार्टिंग ब्लॉक होता है, उसी पे दोनों पैर को रख करके हम स्प्रिंट दौड़ों यानी 100, 200, 400 मीटर दौड़ों का स्टार्ट करते हैं। तो वो जेसी ओवेंस जो है 1936 में दो गड्ढों का प्रयोग किया था। उसी के बाद स्टार्टिंग ब्लॉक का प्रयोग होने लगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक खेलों में 100 मीटर की पहली हिट्स कब हुई? तो दोस्तों 100 मीटर की पहली हिट्स 6 अप्रैल 1996 को हुआ। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बने रहिए डेली बेसिस पे बेहतर तैयारी के लिए करने के लिए। दोस्तों डेली बेसिस पे तैयारी करने से ही कुछ होगा। ठीक है, किसी भी काम को लगातार करेंगे तो वो एक दिन हो ही जाता है। अगर एक दिन करेंगे, चार दिन, एक दिन आपने बहुत पढ़ लिया, 20 घंटे पढ़ लिया और 4 दिन नहीं पढ़े, फिर 4 दिन बाद 20 घंटे पढ़ेंगे तो उससे नहीं होगा। आपको डेली बेसिस पे प्रॉपर टाइम देना होगा। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।